हलो मैं प्रगती प्रॉम प्रोग्रेस क्लासे जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत में अलग-अलग भासाएं बोली जाती है और अलग-अलग तेवहार मनाये जाते हैं उसमें से होली एक है होली हिंदूओं का महसुन तेवहार है आगे मैं आपको बताऊंगी कि होली क्यों मनाई जाती है होली के पीछे कौन सी पौरानिक कथा जूड़ी है और ऐसे पांच प्लेसे के बारे में बताऊंगी जो होली के लिए फिर्मस है तो आप मेरे वीडियो में लाश तक बने रहिए पहले में बात करूंगी होली क्यों मनाई जाती है होली के पीछे कौन सी पौरानिक कथा है भग प्रहलाद हिरन्यक कश्यप का फुत्र थे जो विश्नु भगवान के परम भग थे वो हमेशा विश्नु भगवान का जाप करते रहते थे जो कि उनके पिता हिरन्यक कश्यप को पशन नहीं था वो खुद को भगवान मानता था और उसकी सारी प्रजा उसकी पूजा करती थी हिरन्यक कश्यप भग पहलाद को मारने का बहुत सारे प्रयक्र करा लेकिर वो शफल नहीं हो शका हिरन्य कश्चप की बहन का नाम होलिका था, उसको बर्दान में एक चादर मिला हुआ था, वो चादर अगनी में नहीं जल सकता था होलिका उस चादर को खुद को ढखके और भग पहलाद को गोद में लेके बैठ गई अगनी कुंड में हवा का एक तेज जोका आया और वो चादर उरकर भग पहलाद को ढख दिया और होलिका जल गई उसी दिन से होलिका दहन मनाया जाने लगा और उसके दूसरे दिन एक दूसरे को रंग लगा के गुलाल लगा के होलि मनाई जाने लगी तो आगे आपको मैं बताऊंगे कि होली कैसे मनाते हैं होली में हम एक दूसरे को रंग गुलाल लगाते हैं गले मिलते हैं और एक दूसरे को पकवान खिलाते हैं यह तेवहार हिंदी मा थागुन पुर्णिमा को आता है बसंत लितु की आगमन को बताता है होली का दहन मेल होली से एक तिन पहले होती है बड़ी होली नेश्टे को होता है होली में हम दोस्तों और प्रियजनों के साथ रंग खेलते हैं स्वादिश्ट मिठाई, गुजिया, दही भले, पुवा बनाते हैं और एक दूसरे को खिलाते हैं इस तेवहा से इसे राधा कृष्ण के प्रेम पर संग से भी जोड़ा जाता है अब मैं आपको ऐसे पांच प्लेसेज बताऊंगी जो गोली के लिए प्रशिद है बरसाने की गोली, लट मार गोली उसमें लेडीजे जेंस को लाठी से मारती हैं और जेंस लेडीजों को रंग लगाता है उदैपूर की गोली, राजसाही अंदाज में खिली जाती होली उहां देश-विदेश की लोग देखने के लिए आते हैं मत्रा की गोली, फुलो की गोली, वहां फुलो से गोली खिला जाता है आनन्दपूर साहिप की गोली, वहां कर्तब और कलाबाजे दिखाये जाते हैं सांती निकेतन की गोली, अच्टूदेंट एंड टीचर कल्चरल प्रोग्राम होता है उहां पे, उहां भी लोग दूर-दूर से देखने के लिए जाते हैं खुली हर्सो उल्लस का तिवार है, आप खुली अच्छे से मनाईए, अपने परिवार के साथ खुश रहिए लेकिन अपने अस्कीन का केर कीजिए और नैच्रल कलर यूज कीजिए, जिससे आपके अस्कीन को नुक्सान ना हूँ मेरे तरफ से होली की धेर सारी सुबकाम नाए, मिलते हैं नेस्ट वीडियो में आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए थांक्यू फॉर वाचिंग माई वीडियो